नमस्कार दोस्तों टेक्निकार यूट्यूब चैनल में आपका स्वगत है तो यहां पे देखिए दोस्तों हमारी वार्षब में आया हुआ है सुरा सासथ सप्में तिस एफ़ी तो दोस्तों हम इस गारी का और सिल चैन्ज करेंगे तो मैं आपको दिखाऊंगा इसका प्रोब्लेम क्या है तो यहाँ पे देखिए दोस्तों यह रियर हो से यहां से ओलल कर चैनल में नहीं हों सरिकिर कर दियना और किसान भाईयों में साय करना मत बुलना तो यहाँ पे देखिए दोस्तों यह किस तरह से लिके चुरा है तो इसके लिए हम इसका लिप कवर को खोलेंगे मतनगा भाहरोली टापा को खोलेंगे तो ज़ल्दी से मैं इसका लिपकोफर को खोल देता हूँ और मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से यह व्लसेट चैंडर याज़ाता है तो यहाँ भी देख सकते है가 दोस्तों हमने इसका लेफकोफर को खोड़ चुकर है और इसका पहिया और इसका एक्सल को बाहर निकालेंगे और मैं आपको दिखाँगा इसका वल्सिल नमबर और यह किस तरह से वल्सिल लगता है तो मैं आपको दिखाँगा तो हमने एक्षल को बाहर निकाल दिया है दोस्तों यहां देख सकते हैं यह he flex और निकलंकर हमने उसका एक्षर प्लेट को देख को हमने बाफ से रहेक्षिजश लाव हिए दिकित हैं और यहां देखिए दो स्केट Is जिए शाथे और सीदोस इसका वल्सिल नमबर रख सकते हैं देख रहा है तो लख जी सिद हनोग जो जो नें इंच है तो यांकि दीखे देखे दोस्तों हमने इस वासे को भीषा लिया है यह दोस्तों आप हम बार वाले बुचाएंगे जो जिस शाइट चाका लगता है उसी स तो यह देखे दोस्तों हमने इस वलसिल प्लेड में वलसिल को हमने बीठा लिए है और इसका वलसिल नमबर है देख सकते है 1923 और इसका बेरिंग को हम ग्लीसिंग कर लेंगे और इसके बाद हम एकषल को फिट करेंगे तो दोस्तो हाजिंग में और एक वलसिल लगता है बाहर की तरफ और वो यह वलसिल है यह साथे वलसिल दोस वो जो अंदर वाला लगा हुआ है वही वलसिल यहाँ पर भी एक लगेगा तो दोस्तों यहाँ पर देखिए हमने एक्सेल को लगा लिए है और यहाँ पर जो 36 नमर का बुल लगता है अंदर की और उसे भी हमने टाइट कर लिए है और यह जो वलसिल प्लेट है वो तेरह नमर का बुल लगता है यहाँ पर उसको हम अच्छी तरह से टाइट कर लेंगे इसके बाद दोस्तों हम इसका लिप कहर को लागा देंगे तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कामेन करके जरूर बताना फिर मिलते हैं अगले वीडियो में और किसी नहीं टूपी के साथ